हेलो क्लास, आपका नेक्स्ट चैप्टर है lesson number seven, nothing you can't do. ऐसा कुछ नहीं है जो आप नहीं कर सकते, यानी कि इस दुनिया में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। तो ये स्टोरी है शरद नाम के एक लड़के की, जो कि डिसेबल था। डिसेबल का मतलब एक एक्सीडेंट में वो अपना दाहिना हाथ जो है वो गंवा चुका था, तो जिसकी वजह से उसको काफ़ी ज़्यादा एम्बेरस फील होता था। तो उसने इस दौरान एक सफ़र किया और उसने उस सफ़र में क्या एक्सपीरियंस किया, इसी की ये स्टोरी है। So let's start the story. A shiver ran through my spine as I boarded the train to Delhi. Shiver, shiver यानी कि एक सिहरन दौड़ जाना, स्पाइन यानी कि रीढ़ की हड्डी। सो, जो स्टेप चैप्टर स्टार्ट होता है, जैसे ही मैं दिल्ली जाने के लिए ट्रेन में चढ़ा तो एक सिहरन सी मेरी रीढ़ की हड्डियों में दौड़ गई। It was a cool November evening and I was thankful that the shawl on my shoulder would go unnoticed. नवंबर की शाम थी और मैं थैंकफुल यानी कि शुक्रगुजार था कि मेरे कंधे पर मौजूद एक शॉल है जिस पर किसी का अननोटिस यानी कि किसी का ध्यान नहीं गया, किसी ने उसको नोटिस नहीं किया। The shawl was a constant companion of mine twelve months of the year, for it helped hide the stump that was once my right hand, and it was one such train that had given me this disability. तो ये जो शॉल थी ये मेरी लगातार साथी बनी रहती थी साल के बारह महीने तक, क्योंकि इस शॉल ने मुझे उस स्टंप को छुपाने में मदद की थी, यानी कि एक लकड़ी के टुकड़े को छुपाने में मदद की थी जो कि कभी मेरा दाहिना हाथ हुआ करता था। और यही वो ट्रेन थी जिसने मुझे ये डिसेबिलिटी यानी कि विकलांगता दे दी थी। Three years earlier at the beginning of the third millennium I left my seat in an express train after having supper. तीन साल पहले जब जो तीसरी जो सदी है वो शुरू हो रही थी, तो थर्ड मिलेनियम का मतलब होता है तीसरी सदी, तो तीन साल पहले I left my seat in an express train, मैंने एक एक्सप्रेस ट्रेन में अपनी जो सीट है उसको छोड़ दिया था, मतलब सफ़र करने के बाद, सफ़र यानी कि टॉयलेट वगैरह जाने के बाद। तो आई वॉश्ड my hand, मतलब उस वक्त मैंने उस सीट को छोड़ा हुआ था। I washed my hand at the sink next to an open compartment door. मैंने अपने हाथों को सिंक पर यानी कि बेसिन में जाकर धोया था, जो कि एक खुले डब्बे के दरवाजे के किनारे थी। यानी कि मैं जिस कंपार्टमेंट में था, मैं जिस डब्बे में था, ट्रेन के डब्बे में, वहाँ पर दरवाजे के किनारे जो सिंक था, उस पर मैंने अपना हाथ धोया। I as I finished and turned the train suddenly jerked throwing me off balance. जैसे ही मैंने अपना काम फिनिश यानी कि ख़त्म किया और टर्न यानी कि घूमा, तब क्या हुआ, अचानक से ट्रेन को जो है जर्क यानी कि धक्का लगा और उस ट्रेन ने मुझे कंपार्टमेंट से बाहर की ओर फेंक दिया। I was flung right out of the door. मैंने देखा कि मैं दरवाजे के बाहर लटका हुआ हूँ, मतलब मैं जो हूँ फ्लाई फ्लंग कर रहा हूँ यानी कि उड़ रहा हूँ बिल्कुल दरवाजे के बाहर बैलेंस करके। और at I landed on my back the carriage wheels severed my right arm above my elbow. जैसे ही मेरी जो पीठ है वो मैं अपनी पीठ के सहारे जैसे ही टिका, मतलब अपने आप को मैंने ज़मीन पर टेकने की कोशिश की, तब ट्रेन के पहियों ने सेवर्ड यानी कि अधिकार को छीन लिया, मेरे दाहिने कंधे को मेरी कोहनी पर से छीन लिया था। एल्बो, एल्बो यानी कि कोहनी। तो कोहनी तक मेरा जो हाथ था वो कट चुका था, दाहिना वाला जो हाथ है। For the next couple of hours I lay on the track bleeding and in extreme pain until a track inspector passing by found me. अगले कुछ घंटों तक मैं उस ट्रैक पर यानी कि रेल पटरी पर ही लेटा हुआ था, पड़ा हुआ था। ले यानी कि लेटे रहना। ब्लीडिंग, खून बह रहा था काफ़ी ज़्यादा और मुझे भयंकर दर्द हो रहा था। एक्सट्रीम यानी कि काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा था। मैं लेटा रहा, खून बहता रहा, जब तक कि एक ट्रैक इंस्पेक्टर जो ट्रैक्स की देखभाल करता है वो मेरे पास नहीं आया और उसने मुझे, मुझ पर ध्यान नहीं दिया। तब तक बहुत दर्द होता रहा मुझे। I was taken to hospital, मुझे अस्पताल ले जाया गया। My severed limb was too damaged to be sewn back. मैं, मैंने पाया कि मेरे जो मेरे जो सेवर्ड लिम्ब थे यानी कि मेरे जो गंभीर अंग थे वो बहुत ज़्यादा डैमेज यानी कि क्षतिग्रस्त हो चुके थे और ये जो हानि है वो मुझे कमर तक हो चुकी थी और इसे सिया जाना था, यानी कि मेरे जो घाव थे वो सिले जाने थे।
तब they said I was critical but I lived. उन्होंने कहा था उस वक्त पे कि मैं बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हूँ, यानी कि बहुत ही गंभीर अवस्था में हूँ, लेकिन मैं जिया। But I lived with this disability, this stump of a hand that I hide from everyone with a shawl. मैं जिया लेकिन इस डिसेबिलिटी यानी कि विकलांगता के साथ जिया। एक स्टंप मेरे हाथ में पकड़ा दिया गया जिसे मैं हर किसी से अपनी शॉल के नीचे छिपाता फिरता था। The compartment was almost full but I am thankful that my seat was reserved. पूरा का पूरा ट्रेन का जो डिब्बा था वो लगभग भरा हुआ था। कंपार्टमेंट यानी कि ट्रेन का डिब्बा वो पूरा भरा हुआ था, लेकिन मैं थैंकफुल यानी कि शुक्रगुजार हूँ कि मेरी जो सीट थी वो रिजर्व थी यानी कि आरक्षित थी। I walked nervously to my seat gripping my suitcase in my left hand. मैं अपने सूटकेस को अपने बाएँ हाथ में पकड़ते हुए और बड़े ही घबरा कर अपनी सीट तक पहुँच चुका था। For many minutes after I had sat down I started I stared at the floor, too shy to meet the eyes of my travel mates, fearful lest someone noticed my disability. कुछ मिनटों तक मैं ज़मीन पर नीचे की तरफ देखता रहा, अपने जो ट्रेन की जो ज़मीन थी यानी कि ट्रेन का जो फ्लोर था उसकी तरफ मैं देखता रहा। मैं सबसे नज़रें मिलाने में जो मेरे साथ मेरे ट्रेन में जो सहयात्री थे, ट्रैवल मेट्स यानी कि सहयात्री थे, उनसे नज़रें मिलाने में मुझे काफ़ी शर्म महसूस हो रही थी और मुझे ये डर लग रहा था कि कोई मेरी इस डिसेबिलिटी यानी कि विकलांगता पर ध्यान ना दे दे। The cheerful lively voices of the people around me made me realize that unlike me, they were all young boys and girls in their early teens. मेरे आसपास के लोगों की lively voice, cheerful lively, cheerful का मतलब होता है हंसमुख और लाइवली यानी कि दिलकश आवाज़ जो होती है, उन्होंने मुझे इस बात का एहसास दिलाया कि मेरे सामने जो भी सारे के सारे युवा लड़के और लड़कियाँ जो बैठे थे वो अपनी शुरुआती किशोरावस्था में थे। अर्ली टीन्स का मतलब होता है शुरुआती किशोरावस्था। लड़के थे, for sorry there were two girls and three boys all talking excitedly. दो लड़कियाँ थी और तीन लड़के थे और सब काफ़ी उत्साह से बातें कर रहे थे। एक्साइटेडली मतलब उत्साह से। Hey, you too are participating in the Abilympics, inquired a tender voice from my right. अरे क्या आप भी एबिलिम्पिक्स में भाग ले रहे हैं क्या? मेरे पास एक बहुत ही शांत आवाज़ ने दाहिने तरफ से मुझे इशारा किया, पूछा। I am talking to you sir. This time I realize that the athletic boy sitting to my right was addressing me. मैं आपसे बात कर रहा हूँ सर। इस समय मुझे ये एहसास हुआ कि एक खिलाड़ी लड़का जो है, जो मेरे दाहिने तरफ बैठा हुआ था, वो मुझे पुकार रहा था। I also realized to my horror that the shawl had slipped from my right shoulder, revealing my stump for everyone to see. मैं, मैंने ये भी महसूस किया मेरे डर को, हॉरर यानी कि डर को, कि जो शॉल है वो मेरे दाहिने कंधे से गिर चुकी थी और मेरा जो स्टंप है यानी कि जो लकड़ी का टुकड़ा है वो सबको दिखाई दे रहा था। टीयर्स फिल्ड माई आईज, मेरी आँखों को आंसुओं ने भर दिया था। I don't understand what do you mean, I manage to answer in a choking voice. मैं समझा नहीं, आप क्या कहना चाहते हैं। मैंने एक बहुत ही घुटन भरी आवाज़ में, चोकिंग वॉइस का मतलब होता है घुटन भरी आवाज़ में, उनको जवाब दिया। Manjeet don't upset him said the girl sitting opposite me. Manjeet उन्हें परेशान मत करो, उस लड़की ने कहा जो मेरे बगल में बैठी थी। Manjeet startled you, I am sorry, she said again. Manjeet ने आपको परेशान किया, मैं उसके लिए माफ़ी मांगती हूँ, उसने फिर से कहा। But he meant no harm, you know, he assumed you too are going to Delhi to participate in the Abilympics as we all are. This is because we all are like you. लेकिन उसने आपको जो कहा उसका कोई गलत इरादा नहीं था, आपको चोट पहुंचाने का इरादा नहीं था, यानी कि मेंट नो हार्म, यानी कि आपको कोई चोट पहुंचाने का इरादा नहीं था। उसको लगा होगा, उसको इस बात का आभास हुआ होगा कि आप भी दिल्ली जा रहे हैं एबिलिम्पिक्स में पार्टिसिपेट करने के लिए, जैसे कि हम सब लोग जा रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि हम सब भी आप ही की तरह हैं। I was startled once again. मैं एक बार फिर से परेशान हो गया। I meekly raised my eyes. मैंने धीमे से अपनी आँखों को ऊपर उठाया, मीकली यानी कि धीमे से। The girl smiled, smiled at me. जो लड़की है मुझे देखकर मुस्कुरा उठी। She was not more than fourteen. वो लगभग चौदह साल से ज़्यादा की नहीं दिख रही थी। She had the face of an angel. उसके पास एक देवदूत की तरह चमकता हुआ चेहरा था। She was wearing a track suit and for a right hand she had a stump too, but she was not hiding it. उसने एक ट्रैक सूट पहना हुआ था और उसके दाहिने हाथ में उसके पास भी एक छड़ी थी, एक स्टम्प था, पर वो उसको छुपा नहीं रही थी। हाइड यानी कि छुपाना। On the contrary it seems to me she was flaunting it confidently.
उल्टे तरफ से, यानी कि कॉन्ट्रेरी अपोजिट साइड से मुझे देखकर ऐसा लग रहा था और उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि वो बड़े ही विश्वास से, यानी कि कॉन्फिडेंट होकर, आत्मविश्वास से वो अपने जो कदम हैं वो बढ़ा रही थी, फ्लॉन्टिंग कर रही थी। Then I looked at my right. The boy she called Manjeet gave me the biggest smile I had ever seen. तब मैंने अपने दाहिने तरफ देखा, वो लड़का जिसे उसने मंजीत कहकर बुलाया था, उसने मुझे इतनी बड़ी स्माइल दी, इतनी बड़ी मुस्कुराहट दी, जैसी मुस्कुराहट मैंने कभी नहीं देखी थी। He too wore a track suit, उसने भी एक ट्रैक सूट पहना था। And from the way he sat it was obvious that he had no legs. और जिस तरीके से वो बैठा था उसे देखकर कोई भी ये कह सकता था कि उसके पास पैर नहीं थे। What is this Abilympics, I managed to say. ये एबिलिम्पिक्स क्या होता है, मैंने उनसे पूछा। ओ सेड मंजीत, अच्छा हाँ, मंजीत ने कहा। So you really don't know, अच्छा आपको वाकई नहीं पता है। रियली का मतलब वाकई। Well I am sorry, let me introduce our self first. मुझे माफ़ कीजिएगा, सबसे पहले मैं आपका, आपको हमारा परिचय करवा दूं। इंट्रोड्यूस यानी कि परिचय। I am Manjeet, मैं मंजीत हूँ। The girl sitting next to you is Shahida. जो लड़की आपके बगल में बैठी है वो शाहिदा है। The boy sitting at the window is Kumar Swamy. जो लड़का खिड़की पर बैठा है वो कुमार स्वामी है। कुमार फॉर शॉर्ट, उसका छोटा सा नाम जो है वो कुमार है। And the one on the aisle seat is Vikas. और सबसे किनारे की सीट पर जो बैठा है उसका नाम विकास है। And I am Angel, said the girl who had the face of an angel. और मेरा नाम एंजल है, उस लड़की ने कहा जिसका चेहरा खुद एक एंजल यानी कि देवदूत की तरह दिख रहा था। They all said hello to me as they were introduced. I responded meekly. उन सबने मुझसे हेलो कहा जैसे कि वो लोग मुझसे अब पहचान कर चुके थे। इंट्रोड्यूस यानी कि पहचान करना, जैसे कि उन सबने मेरी पहचान कर ली थी। मैंने रिस्पॉन्डेड यानी कि जवाब दिया मीकली बड़े ही शांति से। I am Sharad, I said nervously. As they nodded encouragingly, I lost my hand. मेरा नाम शरद है, मैं शरद हूँ। मैंने बड़े ही नर्वस होकर, मैंने घबराहट में मैंने जवाब दिया। और जब मुझे उन्होंने एनकरेजिंगली यानी कि उत्साह मेरा बढ़ाया उन लोगों ने, तब मैंने उन्हें बताया कि मैंने अपना हाथ गंवा दिया है। Don't worry about that, interrupted Kumar, looking towards me with his sightless eyes.
उसके बारे में चिंता मत करो। कुमार ने हमारी बातों में दखल देते हुए, इंटरप्ट का मतलब दखल देते हुए, वो मेरी तरफ आया। उसको अपनी आंखों में दिखाई नहीं दे रहा था, यानी कि उसकी जो आंखें हैं वो दृष्टिहीन हो चुकी थी, साइटलेस हो चुकी थी। We all we have all lost something and yet have gained much more than we have lost. शायद हम सभी ने कुछ ना कुछ खोया है और शायद उससे भी ज़्यादा कुछ हासिल कर लिया है। गेन यानी कि हासिल करना, जो कि हमने खोया है। Abilympics is an event where people with disability compete to show the world that people with or without disability enjoy equal rights and opportunities. Abilympics एक घटना है या एक जिसमें डिसेबिलिटी यानी कि जो विकलांग लोग हैं उनको दुनिया, वो दुनिया को दिखाने के लिए प्रतिस्पर्धा करते हैं। प्रतिस्पर्धा का मतलब कंपटीशन करते हैं, जहाँ पर वे सभी समान हक और उन्हें जहाँ पर समान हक, राइट और अपॉर्चुनिटी यानी कि मौके मिलते हैं। ये शाहिदा ने मुझे बताया। Said Shahida. With increasing fascination I listen to each one. अपनी जो उत्सुकता है, फैसिनेशन का मतलब है उत्सुकता, उसे बढ़ाते हुए मैंने हर एक की बात को सुना। Each child has a different story to tell. हर एक बच्चे के पास एक अलग ही कहानी थी बताने के लिए। Each one had lost a limb or a sense. हर किसी ने अपने किसी एक अंग को या अपनी एक किसी इंद्री को, सेंस यानी कि किसी इंद्री को खो दिया था। But unlike me, they had all learn to cope with the disability and to conquer it. लेकिन मेरे से विपरीत तरीके से उन सबने उस कमी को यानी कि अपनी इस कमी का सामना करना वे लोग सीख चुके थे और उन्होंने इसे हरा भी दिया था। कंक्वायर का मतलब होता है हरा देना। They found that if nature takes away one of its gifts, it showers many more to compensate it. उन्होंने इस बात को खोज लिया था कि अगर प्रकृति हमसे कोई उपहार ले लेती है तो फिर इसकी भरपाई, कंपनसेट यानी कि भरपाई करने के लिए वो हमारे ऊपर कई सारे दूसरे उपहारों की बौछार कर देती है। If only the person with a disability could realize his or her hidden potential, then life would become richer, fuller and more enjoyable than ever. अगर कोई विकलांग व्यक्ति अपनी हिडन यानी कि छुपी हुई पोटेंशियल यानी कि क्षमताओं को अगर बाहर ले आता है और उसे उन क्षमताओं का एहसास होता है तो जो लाइफ है यानी कि ज़िंदगी है वो पहले से भी ज़्यादा रिचर, अमीर, फुलर यानी कि भरी हुई और एंजॉयबल यानी कि और ज़्यादा मज़ेदार बन जाती है, जो कि वो ज़िंदगी पहले कभी नहीं थी। I came to know that the name Abilympics is derived from ability and Olympics. मुझे ये पता चला कि जो एबिलिम्पिक्स नाम था वो अलग किया गया था दो नामों को लेकर, पहला था एबिलिटी और दूसरा था ओलंपिक। एबिलिटी का मतलब क्षमता और ओलंपिक का मतलब ओलंपिक खेल। It was way back in 1972 that an effort to improve the vocational capabilities of disabled person was made in Japan. मैंने यह जाना कि 1972 में विकलांग यानी कि डिसेबल्ड लोगों की वोकेशनल कैपेबिलिटीज़ यानी कि व्यावसायिक क्षमताओं को फिर से हासिल करने के लिए यानी कि उनकी क्षमताओं का पता लगाने के लिए 1972 में जापान में इन एबिलिम्पिक्स को शुरू किया गया था। An event was held, it was called the Olympics of abilities. एक इवेंट यानी कि कार्यक्रम जो है वो आयोजित किया गया था, इसे नाम दिया गया था क्षमताओं का Olympic, Olympic of abilities. Disabled persons all over the world had their first chance to compete among themselves and prove their merits to the world. यहाँ पर विकलांग लोगों को आपस में कम्पीट यानी कि प्रतिस्पर्धा करने और दुनिया के लिए अपनी कैपेबिलिटीज़ यानी कि योग्यताओं को साबित करने का पहला मौका मिला था। I was told that in 1980 was, was declared, 81 was declared the International Year of Disabled Person. मुझे ब-, ये बताया गया कि 1981 साल को विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय साल घोषित किया गया था। To commemorate this, the first International Abilympics was held in Tokyo. The event was a phenomenal success. इसे मनाने के लिए टोक्यो में पहला अंतर्राष्ट्रीय एबिलिम्पिक जो है वो आयोजित किया गया था। आयोजित यानी कि हेल्ड। यह घटना एक शानदार सफलता में बदल गई थी। फिनोमिनल का मतलब शानदार, सक्सेस का मतलब सफलता। In the second Abilympics held in Bogota, Colombia in 1985, the International Abilympic Federation IAF for short was established. जब दूसरी बार 1985 साल में कोलंबिया के बोगोटा में दूसरा एबिलम्पिक्स आयोजित किया गया, तब उस साल उसे आयोजित करने के लिए 1985 में ही एबिलम्पिक्स के लिए इंटरनेशनल एबिलम्पिक फेडरेशन यानी कि इस महासंघ का को स्थापना की गई, यानी कि इसको स्थापित किया गया। एक नया संघ बनाया गया जिस महासंघ का नाम था इंटरनेशनल एबिलम्पिक फेडरेशन। ये संस्था का गठन किया गया। Since then International Abilympic have been held with growing success. तब से लेकर अब तक इंटरनेशनल एबिलम्पिक्स जो है वो हर साल एक बहुत ही बढ़ती हुई सफलता के साथ आयोजित किया जाता है। Australia was the venue in 1995 and Prague in 2000। Australia में उन्नीस सौ पंचानवे में और प्राग में 2000 साल में इस इंटरनेशनल एबिलम्पिक को आयोजित किया गया। None of us slept that night. उस रात हम में से कोई नहीं सोया। Listening to the children describe their hobbies and their events in the Abilympics. हम सब आपस में मैं सुनता रहा और सारे के सारे जो बच्चे हैं वो अपनी हॉबीज़ यानी कि अपने शौक और उनके एबिलम्पिक्स में होने वाले इवेंट यानी कि कार्यक्रम के बारे में चर्चा करते रहे, डिस्क्राइब यानी कि वर्णन करते रहे। I could feel the confidence raising in me. मैं अपने अंदर बढ़ रहे राइजिंग यानी कि बढ़ रहे कॉन्फिडेंस यानी कि आत्मविश्वास को महसूस कर सकता था। The shawl that has covered my disability had fallen away. वो शॉल जो अब तक मेरी कमियों को छुपा रहा था, डिसेबिलिटी यानी कि कमी को, कवर यानी कि छुपा रहा था, वो नीचे गिर चुका था। I never made an attempt even to look for it. मैंने इसके बाद कभी भी अटेम्प्ट यानी कि कोई कोशिश नहीं की इसको दोबारा उठाने की या उस तरफ देखने की। I decided I would go to the Abilympics stadium. मैंने ये तय किया, डिसाइड किया मतलब तय किया कि मैं एबिलम्पिक्स के स्टेडियम जाऊंगा एज अ स्पेक्टेटर, एक दर्शक के रूप में। स्पेक्टेटर का मतलब दर्शक के रूप में। And cheer for the children, और उन सारे बच्चों के लिए चीयर यानी कि उत्साह बढ़ाऊंगा उनका। And for every disabled person on this earth, for and for myself, और हर उस विकलांग या कमी वाले इंसान के लिए जो इस दुनिया में मौजूद है, और यहाँ तक कि मेरे लिए भी मैं जो उत्साह है वो बढ़ाऊंगा। It was one such train that gave me a disability.
ये शायद वो ट्रेन थी जिसने मुझमें एक विकलांगता को दे दिया था। Yet it was another train that gave a meaning to my life. लेकिन उसके साथ यही वो ट्रेन थी जिसने मेरी ज़िंदगी को एक नए मायने दिए थे। मीनिंग का मतलब मायने देना, लाइफ का मतलब ज़िंदगी। तो ये वही ट्रेन थी जिसने मुझसे, मुझे शायद एक विकलांगता से मिला दिया था, पर साथ ही साथ ये वो ट्रेन थी जिसने मेरी ज़िंदगी को एक नया मतलब दिया था। ये था आपका चैप्टर। ये चैप्टर शायद हमें एक तरफ से ये सीख देता है कि हमें अपनी कमी, कमियों को कभी भी ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो।